अब बात करते हैं फोर्टी टू न्यूमेरिकल पे। A staircase contains three steps, each of ten meter high and twenty meter wide. What figure three is nine. What should be the minimum horizontal velocity of the ball rolling off the uppermost plane so as to hit directly the lowest plane? ठीक, कुछ इस तरह से दिया हुआ है। ओके, यहां से बॉल गिर रही है कुछ नीचे। अगर बॉल गिरते हुए इस प्लेन तक आ गई तो उसके बाद तो नीचे गिरी जाएगी, अगर यहां तक आ गई तो उसके बाद वो नीचे गिर जाएगी। ठीक, तो एक्स डायरेक्शन ये हमारा कितना दिया हुआ है वाई डायरेक्शन में और ये एक्स डायरेक्शन में निकाल लेते हैं। देखिए क्या दिया हुआ है, टेन मीटर आई तो टेन मीटर ये टेन मीटर ये नहीं किया क्या हो गया ट्वेंटी सेंटीमीटर। ओके, तो जीरो पॉइंट टू मीटर। फिर ये ये वाई डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में ये क्या होगा फोर्टी सेंटीमीटर। ठीक, ट्वेंटी दिया हुआ है, ट्वेंटी दिया है तो टोटल क्या हो जाएगा हमारे ये फोर्टी सेंटीमीटर यानी कि जीरो पॉइंट फोर मीटर। फिर अब क्या है, मिनिमम वेलोसिटी इसको कितनी दें कि ये horizontal velocity, minimum horizontal velocity मतलब यहाँ पे थीटा क्या हो जाएगा जीरो। मिनिमम हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी देनी तो थीटा क्या हो जाएगा हमारा जीरो। ओके, ग्रेविटी के अगेंस्ट साथ काम कर रहे हैं तो जी क्या रहेगा nine point eight metre per second square plus लेंगे। फिर अब एक ऐसा मोशन हो रहा है, प्रोजेक्टाइल मोशन हो रहा है। प्रोजेक्टाइल मोशन की इक्वेशन क्या होती थी, y equals to x tan theta, ठीक, plus one by two g x square upon u square cos square theta. ये प्लस यहाँ पे क्यों लिया, क्योंकि ग्रेविटी के साथ काम कर रहे हैं, माइनस तब लेते हैं जब बॉल ऊपर जा रही, नीचे आ रही तो यहाँ पे प्लस लिया है जी। ठीक, अब हमें थीटा कितना दिया हुआ है जीरो, सारी वैल्यूज पता है, हमें निकालना क्या है यू रख सकते हैं। वाई क्या दिया है जीरो पॉइंट फोर, एक्स की value zero point two, tan zero की वैल्यू होती है zero plus one by two, g की value nine point eight, okay, into x की वैल्यू क्या दी है zero point two, zero point four square upon ये दिया है zero point two, sorry y zero point two है, you square you निकालना है, कॉस जीरो की वैल्यू वन तो वन का स्क्वायर। ठीक, तो इससे you square क्या हो जाएगा, ये टर्म जीरो हो जाएगा, nine point eight into zero point four into zero point four divided by two into zero point four, ठीक जीरो पॉइंट टू, तो ये क्या हो जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा, तो nine point eight into zero point four करोगे, अगर ये जो सर की बुक में इसको सॉल्व किया गया अप्रोक्सीमेटली टेन लेके, ठीक है, उससे भी सॉल्व कर सकते हो, टेन लोगे तो ये ये क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, उसके बाद यू की वैल्यू टू आ जाएगी। ठीक, तो यहाँ पे जी को क्या लिया गया ten metre per second square लिया गया सॉल्व करने के लिए, तो हम भी टेन ले लेते हैं, ten into zero point four divided by ये वन हो जाएगा नीचे, ठीक, तो फोर मीटर, तो यू क्या हो जाएगा four metre per second. Okay, तो u क्या हो जाएगा हमारा under root four metre per second, यानी कि टू मीटर पर सेकंड आ जाएगी वेलोसिटी। मिनिमम हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कितनी दी होगी, टू मीटर पर सेकंड देनी होगी, तब ये बॉल नीचे गिरेगा, डायरेक्टली नीचे गिरेगा, किसी भी staircase पे नहीं जाएगा। तो ये हमारा बयालीस न्यूमेरिकल सॉल्व।